नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग टोकियो_ओलंपिक 2021 ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आने वाले किसी भी एग्जाम्स के लिए, तो आप इन एक एक क्वेश्चन को रट लीजिए। उससे पहले चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर, जो पास वाले घंटी का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। दोस्तों, यदि आपको इनमें से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप अपना आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, टोकियो_ओलंपिक 2020 का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, टोकियो_ओलंपिक 2020 जो है इसे कोविड की वजह से पोस्टपोन्ड कर दिया गया था 2021 में। आपको याद रखना है 2020 वाला ही है जो कि 2021 में हुआ है। और ये कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? तो बत्तीसवां संस्करण, ठीक है। आपको याद रखना है बत्तीसवां संस्करण आयोजित हुआ है 2021 में, ठीक है। 2020 में इसे होना था लेकिन कोविड की वजह से 20 में नहीं होकर 2021 में हुआ है। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, 2021 में होने वाला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक यानी समर ओलंपिक 2020 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो देखिए इसका जो आयोजन हुआ है टोक्यो जापान में हुआ है, ठीक है। 2021 में होने वाला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन कहाँ हुआ है? टोक्यो जापान में हुआ है, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इससे पहले इकतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2016 का आयोजन कहाँ हुआ था? तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होता है तो ये प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल में होता है। आपको याद रखना है प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल में। तो इससे पहले जो हुआ था ये 2016 में हुआ था, ठीक है। कहाँ पर हुआ था? रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में हुआ था, ठीक है। आपको याद रखना है रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील, ठीक है। क्वेश्चन नंबर मतलब ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है, टोकियो_ओलंपिक 2020 में किस देश ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं? तो देखिए टोकियो_ओलंपिक 2020 में जो है सबसे ज़्यादा पदक है अमेरिका ने जीते हैं, ठीक है। अमेरिका ने सबसे ज़्यादा जो है मतलब कुल पदक जो है 113 पदक जीते हैं। इनमें से उनतालीस स्वर्ण है, इकतालीस रजत और तैंतीस जो है कांस्य पदक जीते हैं। और दूसरे स्थान पर जो है चाइना ने जीता है, कुल अट्ठासी पदक जीता है चाइना ने, जिसमें से अड़तीस गोल्ड है, बत्तीस सिल्वर है और अट्ठारह जो है ब्रॉन्ज है। आपको याद रखना है। वहीं तीसरे स्थान पर है जापान, ठीक है। जापान ने कुल अंठावन पदक प्राप्त किए हैं, मतलब जीते हैं, जिसमें से सत्ताईस गोल्ड है, चौदह सिल्वर है और सत्रह जो है ब्रॉन्ज है, ठीक है। आपको याद रखना है। और भारत का मतलब वहीं भारत की बात करें तो सात पदक जीते हैं भारत ने, एक गोल्ड जीता है भारत ने, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज। ठीक है, इसी के साथ भारत जो है अड़तालीसवें स्थान पर है। भारत का ए, मतलब स्थान जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। कौन से स्थान पर है भारत? अड़तालीसवें स्थान पर है। ठीक है, पहले स्थान पर अमेरिका, दूसरे स्थान पर चाइना और तीसरे स्थान पर जो है जापान है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर और सबसे ज़्यादा जो है स्वर्ण पदक अमेरिका ने जीते हैं, मतलब गोल्ड। ठीक है, उनतालीस जीते हैं सबसे ज़्यादा अमेरिका ने। सबसे ज़्यादा रजत पदक अमेरिका ने ही जीता है, इकतालीस। ठीक है, और सबसे ज़्यादा कांस्य पदक जो है अमेरिका ने ही तैंतीस जो है जीते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच है, एकमात्र भारतीय जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है। तो देखिए आप सभी को पता ही होगा कि एकमात्र भारतीय जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक में जो है स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल किसने प्राप्त किए हैं, तो ये नीरज चोपड़ा ने प्राप्त किया है। ठीक है, आपको याद रखना है नीरज चोपड़ा जो कि भाला फेंक के खिलाड़ी हैं, आपको याद रखना है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, Tokiyo_Olympics_2020 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो देखिए टोकियो ओलंपिक 2020 में भारत ने कुल सात पदक जीते हैं। ठीक है, कितने? सात पदक जीते हैं। टोकियो ओलंपिक में जो है सात पदक जीते हैं, एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज जीते हैं। और इसी के साथ भारत का अड़तालीस, भारत जो अड़तालीसवें स्थान पर है। ठीक है, आपको याद रखना है। पहला पदक किसने जीता है? तो मीराबाई चानू ने, जो कि वेट लिफ्टिंग से संबंधित है और इन्होंने रजत पदक प्राप्त किया है। ठीक है, दूसरा, दूसरा पदक जो है पीवी सिंधु ने, जो कि बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं और इन्होंने कांस्य पदक जीता है। ठीक है, तीसरा पदक जो है लवलीन बोरगोहेन, ठीक है, इन्होंने ये, ये महिला मुक्केबाजी से संबंधित है और इन्होंने कांस्य पदक जीता है। ठीक है, चौथा पदक जो है भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने जीती है, कांस्य पदक जीता है। ठीक है, पांचवा पदक रवि कुमार दहिया, जो कि एक रेसलर है और ये रजत पदक इन्होंने प्राप्त किया है। छठा पदक रंग, बजरंग पुनिया, ठीक है, बजरंग पुनिया ने जीता है जो कि रेसलर है, इन्होंने कांस्य पदक जीता है। और सातवां जो है, सातवां पदक नीरज चोपड़ा ने प्राप्त किया है, मतलब जीते हैं, भाला फेंक के खिलाड़ी हैं ये, और ये ए, मतलब स्वर्ण पदक जो है इन्होंने प्राप्त किया है। आपको याद रखना है, कुल सात पदक जो है भारत ने प्राप्त किए हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात है, टोकियो ओलंपिक 2021 के समापन समारोह की थीम क्या था?
तो टोकियो ओलंपिक 2021 के समापन समारोह की जो थीम थी ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसकी जो थीम थी वो थी वर्ल्ड्स we share. आपको याद रखना है वर्ल्ड्स we share जो था ये समापन समारोह की थीम थी। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ टोकियो ओलंपिक 2021 के उद्घाटन समारोह की थीम ये भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो उद्घाटन समारोह की थीम क्या थी? तो इसकी जो थीम थी यूनाइटेड बाय इमोशंस। क्या थी? यूनाइटेड बाय इमोशन जो थी इसकी थीम थी। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, ओलंपिक लोगों में कितने छल्ले होते हैं यानी रिंग्स। रिंग्स की बात करें तो कितने होते हैं? तो ये पाँच रिंग्स होते हैं। ठीक है, और ये अलग अलग कलर्स के होते हैं और कलर्स जो होते हैं मतलब विभिन्न रंग के जो मतलब कलर्स होते हैं तो ये महाद्वीपों को पर, महा महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करते हैं। आपको याद रखना है कलर्स जो होते हैं ये महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करते हैं। ठीक है, जो और ये कितने रंग के होते हैं? नीला, काला, लाल, पीला और हरा। ठीक है, ये इसके कलर्स होते हैं और ये कलर्स जो होते हैं ये महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो नीले रंग की बात करें तो ये यूरोप महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है, काला रंग अफ्रीका महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है, लाल रंग अमेरिका का प्रतिनिधित्व करता है, पीला एशिया का प्रतिनिधित्व करता है और हरा जो है ऑस्ट्रेलिया का। आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दस है, टोक्यो जापान ओलंपिक का आयोजन कब से कब तक हुआ है? तो देखिए इसका जो आयोजन हुआ है तो तेईस जुलाई से आठ अगस्त के बीच में हुआ है। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, टोक्यो पैरा ओलंपिक 2021 का आयोजन कब से कब तक होगा? तो देखिए टोक्यो पैरा ओलंपिक 2021 का जो आयोजन होना है तो इसका जो आयोजन होगा तो ये होगा चौबीस चौबीस अगस्त से पाँच सितंबर के बीच में जो है इसका आयोजन होगा। आपको याद रखना है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ये ग्यारह है, डबल ग्यारह हो गया है। ठीक है, टोक्यो ओलंपिक में भारत की तरफ से कितने खिलाड़ी शामिल हुए थे? तो देखिए टोक्यो ओलंपिक में भारत की तरफ से जो है 119 खिलाड़ी जो है शामिल हुए थे। ठीक है, कुल सदस्यों की बात करें तो 228 सदस्य जो है भारत की ओर से इसमें भाग लिए थे, जिसमें से 119 जो थे खिलाड़ी थे। ठीक है, आपको याद रखना है 119 खिलाड़ी जो थे इसमें भाग लिए थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, टोक्यो जापान ओलंपिक 2021 का शुभंकर यानी मास्कोट्स क्या है? तो देखिए इसका जो शुभंकर है वो है मिराई तोवा। ठीक है, आपको याद रखना है 2021 का शुभंकर क्या है टोक्यो ओलंपिक की, मिराई तोवा। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, पैरा ओलंपिक खेल 2021 का शुभंकर क्या है?
तो देखिए पैरा ओलंपिक की बात करें तो 2021 का जो मतलब इसका शुभंकर है वो है सोमाइटी। ठीक है, आपको याद रखना है सोमाइटी जो है पैरा ओलंपिक खेल 2021 का शुभंकर है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ओलंपिक खेल की शुरुआत कब हुई थी? तो ओलंपिक खेल की जो शुरुआत हुई थी 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को। ठीक है, आपको याद रखना है 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को ओलंपिक खेल की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, पहली बार ओलंपिक खेल में महिलाएं कब शामिल हुई थी? तो पहली बार ओलंपिक खेल में जो महिलाएं शामिल हुई थी तो ये उन्नीस सौ में शामिल हुई थी। ठीक है, कब शामिल हुई थी? उन्नीस सौ में, और जिसका आयोजन जो हुआ था पेरिस फ्रांस में हुआ था। ठीक है, उन्नीस सौ में शामिल हुई थी और इसका आयोजन पेरिस फ्रांस में हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, पहला ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ हुआ था? तो पहला ओलंपिक खेल की बात करें तो ग्रीस की राजधानी एथेंस में हुआ था। ठीक है, ग्रीस की राजधानी एथेंस में हुआ था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर और पहला शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन 1924 में चामोनिक्स फ्रांस में हुआ था। ठीक है, आपको याद रखना है। पहला पैरा ओलंपिक खेल का आयोजन 1960 में रोम इटली में हुआ था और सिर्फ एक बार 1900 में जो है क्रिकेट को ओलंपिक में शामिल किया गया था, जिसका आयोजन पेरिस फ्रांस में हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, ओलंपिक खेल को शुरू करने का श्रेय किनको जाता है? तो ओलंपिक खेल को शुरू करने का जो श्रेय जाता है तो ये जाता है पियरे दी पियरे डी कुबर्टिन। ठीक है, पियरे डी कुबर्टिन को जाता है ओलंपिक खेल की शुरुआत मतलब शुरू करने का श्रेय। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, ओलंपिक खेल के लोगों का निर्माण किसने किया था? जो लोगो होता है ओलंपिक खेल का तो उसका निर्माण किसने किया था? तो पियरे डी पियरे डी कुबर्टिन ने ही किया था। आपको याद रखना है, पियरे डी कुबर्टिन ने ही लोगों का निर्माण किया था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर और ओलंपिक खेल के लोगों का पहली बार जो इस्तेमाल हुआ था तो एंटवर्प एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक 1920 में हुआ था। ठीक है, आपको याद रखना है, एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक में मतलब 1920 में जो है इसका पहली बार इस्तेमाल हुआ था। क्वेश्चन नंबर 19 है, ओलंपिक खेल का आयोजन प्रत्येक कितने वर्ष के अंतराल में होता है? तो देखिए ये तो बता ही चुके हैं कि प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल में इसका आयोजन होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, ओलंपिक के आदर्श वाक्य से संबंधित तीन शब्द कौन से हैं? तो ओलंपिक के आदर्श वाक्य से संबंधित जो तीन शब्द हैं वो है सीटियस, अल्टियस और फोर्टियस। यानी ये तीनों जो है मतलब ओलंपिक के आदर्श वाक्य है जो कि लैटिन शब्द है। आपको याद रखना है लैटिन शब्द है, तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ठीक है, और इसको अंग्रेजी में अंग्रेजी में इसकी बात करें तो सीटीएस का मतलब होता है अंग्रेजी में फास्टर, हिंदी में तेज होता है। अल्टियस हायर होता है अंग्रेजी में, इसको अंग्रेजी में और हिंदी में ऊंचाई। ठीक है, फोर्टियस जो होता है, फोर्टियस जो है इसको अंग्रेजी में स्ट्रॉन्जर होता है इसका मतलब, और हिंदी में जो है मत, मजबूत। ठीक है, और 2021 का नया मोटो आया है, उसमें एक और वर्ड जोड़ा गया है, तो कौन सा वर्ड जोड़ा गया है? टुगेदर। ठीक है, टुगेदर का हिंदी में मतलब होता है एकजुटता, आपको याद रखना है। फास्टर, हायर, स्ट्रॉन्गर और टुगेदर, ये 2021 का मोटो है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21 है, भारत ने किस वर्ष ओलंपिक खेलों में अपनी टीम भेजी थी? तो भारत ने अपनी टीम जो है ओलंपिक खेल में 1920 में भेजी थी। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। 1920 वाला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल सातवां संस्करण था। ठीक है, ठीक है, 1920 वाला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल सात सातवां संस्करण था, आपको याद रखना है। और इसका आयोजन एंटवर्प बेल्जियम में किया गया था। ठीक है, भारत ने पहली बार शीतकालीन ओलंपिक में हिस्सा 1964 में लिया था और इसका आयोजन इंसब्रुक ऑस्ट्रिया में हुआ था। ठीक है, ये सारी बातें आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर 22 है, ओलंपिक खेल को कौन सी संस्था रेगुलेट करती है? तो देखिए ओलंपिक खेल को जो है ये आईओसी संस्था जो है रेगुलेट करती है, आपको याद रखना है। आईएसओ की फुल फॉर्म होती है, हिंदी में इसको अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति बोला जाता है और अंग्रेजी में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। ठीक है, आपको याद रखना है। और बाकी ये जो तीन है एटीपी, आईसीसी और फीफा। एटीपी जो है ये टेनिस, टेनिस खिलाड़ी मतलब टेनिस खेल को रेगुलेट करती है एटीपी। ठीक है, एटीपी टेनिस खेल को रेगुलेट करती है, आईसीसी क्रिकेट को रेगुलेट करती है, मतलब क्रिकेट खेल को जो है ये आईसीसी रेगुलेट करती है और फुटबॉल को जो है ये फीफा रेगुलेट करती है, आपको याद रखना है। और आईओसी जो है ये ओलंपिक खेल ओलंपिक खेल को आईओसी आईओसी रेगुलेट करती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी आईओसी के वर्तमान अध्यक्ष 2021 में कौन है? तो देखिए इसके जो वर्तमान अध्यक्ष 2021 में है वो है थॉमस वाक। ठीक है, कौन है? थॉमस वाक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी आईओसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए इसका जो मुख्यालय है वो है ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में। ठीक है, ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी आईओसी के सदस्य देश यानी एक्टिव मेंबर कितने हैं? तो एक्टिव मेंबर जो है वो है 105। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी आईओसी की आधिकारिक भाषा कौन सी है? तो देखिए आईओसी की जो आधिकारिक भाषा है वो है अंग्रेजी और फ्रेंच। आपको याद रखना है अंग्रेजी और फ्रेंच जो है इसकी आधिकारिक भाषा है। तो यहाँ पर ए और बी जो है दोनों करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। तो देखिए दोस्तों ये थे मतलब टोकियो ओलंपिक 2021 इससे related twenty six sorry twenty seven question. I hope कि ये वीडियो पसंद आ रहेगा। दोस्तों आप इन ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही कर पाए अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से ऑन कर दीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.